आज जो पंजाब के नतीजे आएं ये एक बहुत बड़ा इनकलाब है पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इनकलाब है बड़ी बड़ी कुर्सियां हिल गई है अज पंजाब के अंदर सुखबीर सिंग बादल हार गए कैप्टें साहब हार गए चन्नी साहब हार गए प्रकाश सिंग बादल साहब हार गए नवजोट सिंग सिद्धू हार गए विक्रम सिंग मजीथियां हार गए पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया दोस्तों बहुत बड़ा इंकलाब है ये बहुत बड़ा इंकलाब है भगत सिंग ने एक बारी कहा था भगत सिंग ने कहा था आजादी मिलने के बाद अगर हमने सिस्टम नहीं बदला वेल अंग्रेजों को देश से भगा दिया और सिस्टम नहीं बदला तो कुछ नहीं होने वाला दोस्तों दुख की बात है कि पिछले 75 साल से इन पार्टियों ने और नेताओं ने वो अंग्रेजों वाला सिस्टम रखा हुआ था लूट रहे थे देश को कोई स्कूल नहीं ब सिस्टम बदलाएं पिछले 7 साल के अंदर किसम बदलाएं कि हमने इमांदार राजदीती की शुरुआत की है अंब बच्चों के स्कूल बनने लगें गरीबों के बच्चों को अछी शिक्शा मिलने लगी है बाबा साथ हम बैड कर और भगत सिंग जी का सपना पूरा होने लगाया है कि लुकिन दूस्तों यह इतना असान नहीं है यह लोग सारे मिल के बहूद बड़ी बड़ी ताकते हैं बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं हम लोग तो हूठञते इनके सामने बहुत बड़ी बड़ी ताक्ते हैं ये सारी ताक्ते मिलके आज देश को आगे बढ़ने से रोकना चाहती हैं आपने देखा होगा पंजाब में कितने बड़े बड़े शड़ेंत्र किये गए कितना रोज सुनते थे ये पार्टी वाले अपना वोट इसको यहां से ट्रांसफ अधिमी क्ररी पार्टी नी आनी चांग कोई पार्टी आजाए सबका एक ही मक्साद form आदमी क्रणिमी पार्टी नी आनी है कोई भी पार्टी आजये बड़े बड़े शड़ोंत्र की इंप अन्तौ में ये सरेी कठ्हों के बोले केजरिवा लाँतंक है दोस्तों आज इन नतीजों के जरिये जनता ने बोल दिया देश की जनता ने बोल दिया केजरिवाल आतंक वादिनी है केजरिवाल देश का सच्चा सपूत है केजरिवाल सच्चा देश भक्त है जनता ने अपना नतीजा सुना दिया जनता कह रही है केजरिवाल आतंक वादिनी है आतंक वादि तुम लोग हो जो देश को लूट रहे हो सारे मिलके दोस्तों आज हम सब लोगों को संकल्प लेना है हम सब लोगों को संकल्प लेना एक नया भारत बनाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां एक इंसान दूसरे इंसान से प्यार करेगा महबबत करेगा कोई नफरत की कोई जगह नहीं होगी उस भारत के अंदर एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई भूखा नहीं सोएगा एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां हमारी मा बहने सुरक्षित होंगी एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पर अमीरों और गरीबों के बच्चे को एक जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलेगी एक ऐसा भारत बनाएंगे मुझे बड़ा दुख होता है आज आजादी के 75 साल के बाद हमारे बच्चों को मेडिकल के शिक्षा लेने के लिए युक्रेन जैसे छोटे से देश में जाना पड़ता है हम एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पर खूब सारे मेडिकल कॉलेज खोलेंगे खूब सारे इंजीनिरिंग कॉलेज खोलेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे जहां से भारत के बच्चों को युक्रेन नी जैना पड़ेगा पूरी दुनिया के बच्चे भारत में शिक्षा लेने के लिए आया करेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे आज बहुत सारे लोग मेरे को टीवी में देख रहे होंगे जो जो लोग मेरे को टीवी में देख रहे हैं जितनी महिलाएं देख रहे हैं मेरी माँ बहने देख रहे हैं जितने युवा देख रहे हैं, जितने किसान देख रहे हैं, जितने मजदूर देख रहे हैं, जितने इंडस्ट्रिलिस्ट देख रहे हैं, जितने व्यपारी देख रहे हैं, जितने लोग आज टीवी पे मुझे देख रहे हैं, उन सब को मैं कहना चाहता हूँ, आप सब आते हो आज समय आ गया है पहले दिल्ली में इंकलाब हुआ अब पंजाब में इंकलाब हुआ अब यह इंकलाब पूरे देश के अंदर फैलेगा जो जो लोग आज ये टीवी देख रहे हैं सब लोगों को मैं कहना चाहता हूँ सारी महिलाएं आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे युवां आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे किसान आमादमी पार्टी जोइन करें सारे मजदूर, सारे व्यापारी, सारे उद्योगपती सब आमादमी पार्टी जोइन करें आपको लगेगा कि हम क्या कर सकते हैं एक आमादमी को लगता है मैं क्या कर सकता हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ आपको पता है कि चरंजी चन्नी जी को आज किसने हराया है भदोर से लाब सिंग उगो के कौन है ये लाब सिंग उगो के मोबाइल रिपेर करने वाली दुकान में नौकरी करता है मोबाइल रिपेर करने वाली दुकान में नौकरी करता है उनकी माता जी एक सरकारी स्कूल के अंदर सफाई करमचारी का काम करती है उनके पिता जी खेतों में मजदूरी करती है ऐसे व्यक्ति ने चरणजीत सिंग चन्नी को आज चुनाओं में हराया है आपको पता है नवजोज सिंग सिद्धू को किस ने हराया है हमारी एक महिला वॉलंटियर है आम महिला है आम वॉलंटियर है जीवन जोटकोर उन्होंने मजीठिया को भी हरा दिया और उन्होंने सिद्धू को भी हरा दिया तो दोस्तों आम आदमी बड़ी ताकत है मैं बार-बार कहता हूँ इसाम आदमी को चुनोती मद्दो ये जिस दिन खड़ा हो गया बड़े-बड़े इंकलाब आ जाएंगे, बड़ी-बड़ी कुरसी आई जाएंगे तो आज मैं सब लोगों को देश के लोगों को अवान करता हूँ, अपनी ताकत को पहचानो मैं खड़े हो जाओ, अब इंकलाब लाना है देश के अंदर, समय आगया है भारत का, 75 साल हम लोगों ने खराब कर दिये, अब और टाइम खराब नहीं करना सब लोगों को सब लोग आम आदमी पार्टी जोइन करो आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं आम आदमी पार्टी इंकलाब का नाम है आम आदमी पार्टी भगत सिंग के सपनों को पूरा करने का नाम है मैं आज मेरे छोटे भाई भगवन सिंग मान जी को पंजाब का सीम बनने के लिए बहुत-बहुत बदाई देना चाहता हूँ और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ मुझा पूरा विश्वास है कि जो उमीद 90 के पार सीट ओचुकी है अभी तक अभी नतीजे और आ रहे हैं इतना बड़ा बहुमत इतना बड़ा बहुमत यह डर भी लगता है लोगों ने बड़ी उमीदे जताई है लोगों ने बड़ा विश्वास किया है इस विश्वास को हमें तूटने नहीं देना सब को पूरा करना है तो एक तो ये, कि हमारे जितने कारे करता हैं, मैं बार बार कहता हूँ, हमें घमंड नी करना, हमें एहंकार नी करना, हमें बत्तमीजी नी करनी, ये लोग हमें गालियां देंगे, इन्होंने चुनाव में मेरे को कितनी गालियां दी, केजरीवाल के कपड़े खराब हैं, केज हमें इन गाली का जवाब गाली से नहीं देना हमें इस देश की राजनीती बदलनी है कोई आपको गाली दे तो बोलो जी गाली आपकी आपको मुबारक मैंने स्विकारी नहीं की आपकी गाली हमें प्यार और महबबत की राजनीती लेके आनी है हमें सेवा की राजनीती करनी ह कहीं कोई बिमार दिखे कहीं कोई मुसीबत में दिखे उसकी मदद करो हमें सेवा की राजनीती करनी है मैं अभी अभी हनुमान जी के मंदिर से आ रहा हूं उनका आशिरवाद लेने के लिए गया था उनका आशिरवाद लिया और मुझे पूरी उम्मीर है कि आने वाला समय भारत का समय है और भारत दुनिया का नंबर वन देश बनने से अब कोई नहीं रोक सकता दोस्तों भारत मता की इनकलाब इनकलाब